आज इस वीडियो में बात करेंगे हम सामाजिक अनुसंधान के बारे में मनुश्य एक जिग्यासु प्राणी है वह विपिन प्रकार की घटनाओं के पीछे चिपे कारणों को ढूणने का प्रयास करता है अपने चारों और के संसार को देखने और समझने का प्रयास किया सामाजिक घटनाओं भी अपने आप में काफी जटिल है एक ही घटना के पीछे बहुत से कारण हो सकते हैं और उन सभी कारणों को खोज निकालना कोई आसान काम नहीं है फिर भी मनुष्य ने सामाजिक जीवन की जटिलताओं को समझने की लगातार कोशिश की है उसने मानव व्यवहार के प्रेरोकों को जानने की दिशा में भी निरंतर प्रयास किया है मनुष्री नए प्राकृतिक दशाओं और सामाजिक जटिलताओं को इस पस्ट करने का भी प्रयास किया है साथ ही उसने प्राप्त घ्यान की सत्यता का पता लगाने की कोशिश भी की है उसने विभिन घटनाओं के संबंध में विज्ञानिक विधी को काम में लेते हुए कारेकारण संबंध ढूड़ने का प्रयतन किया है नए सिध्धानतों का निर्मान किया है पुराने सिध्धानतों की सत्यता की जाच नविन परिप्रेक्ष में भी की है यही शोध या अनुसंधान है जब सामाजिक शेत्र में प्रश्णों के उत्तर खोजने का क्रमबत और व्यवसित प्रयास किया जाता है तो उसे ही सामाजिक अनुसंधान शोध अन्वेशन या खोज कहा जाता है मनुशी ने शुरुवात में कालपनिक या दार्शनिक आधार पर गटनाओं का विश्लेशन किया उसने इश्वर या अलोकिक शक्ति को सभी प्रकार की गटनाओं का स्रोध माना पहले उसके ज्ञान का आधार अंतय प्रग्या परंपरा और व्यक्तिक अनुभव तथा प्रयतन एवं भूल की विधिया रही थी इस प्रकार से प्राप्त ज्ञान में विश्वस नियता और प्रामानिकता का अभावता वर्तमान में व्यक्ति इस इस्तिती से आगे बढ़ गया है और अब वह उसी घटना पर विश्वास करने लगा है जिसे वह नेत्रों से देख सके, स्पर्श द्वारा अनुभव कर सके या कानों के द्वारा सुन सके यानि अब वतारकिक धंग से घटनाओं को समझने और वास्तविक्ता का पता लगाने का प्रयत्न करने लगा है इस प्रकार अब व्यवस्तिक धंग से घ्यान को संचित करता है यही अनुसंधान का प्रारंब है अनुसंधान का अर्थ बार-बार खोजने से है इसमें दो भौतिक तत्वों की प्रधानता पाई जाती है पहला अवलोकन ध्वारा घटना को उद्देशिपूर्ण ठंग से देखना या उपलप्त तत्यों के आधार पर घटना को समझना और दूसरा उन तत्यों के अर्थ को जानकर गटना के पीछे चिपे कारणों को समझना इन दोनों तत्यों को ध्यान में रखकर जो ज्यान संचित किया जाता है उसे विश्वस्निय और प्रमानिक माना जाता है इस प्रकार के ज्यान को संचित करने की संपूर्ण प्रक्रिया को ही अनुसंधान कहा जाता है व्यक्ति के द्वारा धीरे धीरे विश्वस्णी और प्रमानिक ज्यान प्राप्त करने के लिए शोद की ऐसी विधियों की खोज की गई है जिसे वेग्यानिक विधी कहते हैं इस विधी में तथियों का संकलन भी निश्चित प्रविधियों के द्वारा किया जाता है इसमें अवलोकन, साक्षातकार, अनुसूची, वैक्तिक अध्यन पधती, समाज मिती, इनका सहारा लिय जाता है वैप्स्टर, शब्द कोश के अनुसार, तत्यों और सिध्धानतों या किसी भी घटना को ग्याद करने है दू, सावधानी पूर्वक एवं विवेचनात्म खोज या निस्ठा पूर्वक किये गए अनुसन, अनुवेशन को अनुसंधान या शोद कहते हैं दूसरे शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि जब नवीन ग्यान के प्राप्ति तथा विद्यमान ग्यान में संशोधन, परिवर्धन या परिमार्जन के उद्देशी से कोई व्यवस्थित प्रयतने किये जाते हैं, तो उन्हें ही अनुसंधान या शोद के नाम से जाना जात दि न्यू सेंचुरी डिक्ष्णरी के अनुसार किसी वस्तो या व्यक्ति के संबंद में सावधानी पूर्वक खोज करना एवं तत्यों या सिध्धानतों का पता लगाने के लिए विशे सामगरी की लगातार सावधानी पूर्वक जाँच परताल करना ही अनुसंधान है अनुसंधान में व्यक्ति अपनी जिग्यासा के अनुरूप गहन अध्यान करता है जिसकी जिग्यासा का आधार चाहे प्राकृतिक दशाये हो या सामाजिक जटिलता है इनसे संबंदित ज्यान का सथ्यापन करना नए सिध्धानतों का निर्मान करना और पुराने सिध्ध परिक्षन करना ही अनुसंधान या शोध है कोई भी अनुसंधान जब सामाजिक जीवन सामाजिक गटनाओं या सामाजिक जटिलताओं से संबंदित होता है तब उसे सामाजिक अनुसंधान कहते हैं इसमें इन सब के संबंद में यथार्त ग्यान प्राप्त किया जाता है इसके लिए आनुभवी या अनुभव सिध्य तत्यों का पता लगाया जाता है निरिक्षन, परिक्षन, वर्गी करण और सत्यापन के आधार पर सामाजिक घटनाओं के कारणों को डूण निकाला जाता है सामाजिक अनुसंधान में सबसे पहले किसी व्यवहार, समस्या या घटना से संबंदित मूल भूत तत्यों का अवलोकन किया जाता है ताकि उसकी सामाने प्रक्रती को अच्छी तरह समझा जा सके उसके बाद उन सामाजिक नियमों का पता लगाया जाता है जो एक विशेश घटना, व्यवहार या समस्या के पीछे छिपे कारणों को प्रकट कर सके संक्षेप में हम यह कह सकते हैं कि सामाजिक अनुसंधान में सामाजिक यथार्थ ताओं कि वेग्यानिक विदी द्वारा खोज पर विशेश बल दिया जाता है सामाजिक अनुसंधान का अर्थिस पस्ट करते हुए श्रीमती पीवी यंग ने लिखा है कि सामाजिक अनुसंधान को ऐसे वेज्ञानिक प्रयत्न के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जिसका उद्देश तारकिक और क्रमबत पधतियों के द्वारा नवीन तथियों की खूच या पुराने तथियों की परिक्षा और सत्यापन उनके क्रमों पारसपरिक संबंधों कारिकारण की व्याख्या और उन्हें संचालित करने वाले स्वाभाविक नियमों का विशलेश करना है सामाजिक अनुसंधान को परिपाशित करते हुए सी ए मोजर लिखते हैं सामाजिक प्रगटनाओं एवं समस्याओं के संबंध में नवीन ग्यान प्राप्त करने के लिए की गई व्यवस्तित खोजी सामाजिक अनुसंधान है जी एम फिशर के अनुसार सामाजिक अनुसंधान सामाजिक परिस्तिती में सू निश्चित कारे प्रणालियों का प्रयोग है जिसका उद्देश्य किसी समस्या को हल करना या किसी प्राकल्पना का परिक्षन करना या एक नवीन प्रगटना की खोज या लगाना है इसी तरह E.S. बोगार्डस लिखते हैं साहचर्य में अर्थात एक साथ रहने वाले लोगों के जीवन में क्रियाशील अंतरनेद प्रक्रियाओं की खोजी सामाजिक अनुसंधान है इस तरह इन परिभाशाओं के आधार पर हम यह कह सकते हैं कि सामाजिक या समस्या के संबंध में वेग्यानिक विधी का प्रयोग करते हुए सामाजिक अथार्थ ताकों समझने का प्रयत्न किया जाता है इसमें निरिक्षन परिक्षन तथियों के संकलन वर्गी करण तथा सामानी करण के ध्वारा सामाजिक घटनाओं के कारणों का पता लगाय और वस्तु इस्तिती की तार्किक डंग से विवेचना की जाती है। प्रविधियों एवं पधतियों के प्रयोग तक ही सीमित नहीं रखता बल्कि नवीन प्रविधियों के विकास पर भी जोड़ देता है। इसका कारण यह है कि सामाजिक घटना एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं होकर एक दूसरे से संबंधित होती है। जैसे गंदी बस्तियों और बाल अपरात के बीच परस पर कारे कारण का संबंध हो सकता है। एक और विश्रिष्टा सामाजिक अनुसंधान में जहां नए तत्यों की खोज की जाती है वहीं पुराने या पूर्विस्थापित सिध्धानतों की पुनर परिक्षा और सत्यापन का कारे भी संबंध किया जाता है। सामाजिक अनुसंधान एक ऐसी विधी है जिसमें प्राकलपना की उप्युक्तता की जाँच या परिक्षन किया जाता है। सामाजिक अनुसंधान अध्यन से प्राप्त निश्करशों को सिध्धानतों के रूप में प्रयुक्त करने का एक व्यग्यानिक तरीका है यानि इसके अंतरगत नए सिध्धानतों का निर्मान किया जाता है। सामाजिक अनुसंधान जहां विशुत ग्यान की खोच पर जोड़ देता है वहां साथ ही इसका प्रयोग व्याभारिक समस्याओं को हल करने के लिए भी किया जा सकता है कहने का आर्थ यह है कि सिध्धान्तिक और व्यावारिक दोनों ही प्रकार की समस्याओं को हल करने के लिए सामाजिक अनुसंधन किया जा सकता है अब हम बात करते हैं सामाजिक शोधिया अनुसंधन के शेत्र के बारे में तो सामाजिक अनुसंधान में सामाजिक जीवन को समझने का प्रयतन किया जाता है ज्यान प्राप्ति इसका मुख्य लक्ष है ज्यान की प्राप्ति ज्यान की व्रद्धी और ज्यान की पुना परिक्षा का कार्य यह निरंतर करता रहता है इस ज्यान का प्रयोग व्याभारिक समस्याओं को हल करने समा सुधार सामाजिक नियोजन सामाजिक विकास और मानव कल्यान और मानवियजीवन अधिक प्रगति शील बनाने के लिए किया जाता है सामाजिक अनुसंधान के शेत्र वेग्यानिक है उसमें निरिक्षन परिक्षन तत्यों के संकलन वर्गी करण और सामानी करण के लिए व्यवस्थित विधी को अपनाया जाता है जिसे वेग्यानिक पध्धती कहते हैं सामाजिक अनुसंधान के शेत्र की एक विश्रिष्टा यह भी है कि है सामाजिक तत्यों या घटनाओं के बीच पाए जाने वाले संबंदों को ढूंड निकालने पर जोड़ देता है क्योंकि सामाजिक जीवन में सब जगे अन्ता संबधता और अन्ता निर्पडता पाई जाती है सामाजिक जीवन के सभी पक्ष एक दूसरे के साथ गनिस्ट रूप से जुड़े हुए हैं सामाजिक जीवन को उत्तमता के साथ समझने के लिए इन संबंधों का पता लगाना बहुत आवशक है यह कार्य सामाजिक अनुसंधान के द्वारा किया जाता है सामाजिक अनुसंधान के शेत्र की एक और विशेशता यह है कि इसकी साहता से सामाजिक जीवन और घटनाओं पर नियंत्रन पाने का प्रयास किया जाता है अनुसंधान करता अपने अनुसंधान कारे में प्रयोगात्मक पद्धती का प्रयोग करने के लिए कुछ सामाजिक घटनाओं को नियंत्रित करके उसी के समान अन्य सामाजिक घटनाओं पर विभिन कारकों के प्रभावों को देखता है इससे सामाजिक जीवन और घटनाओं के संबंद में उसके ग्यान में व्रद्धी होती है सामाजिक अनुसंधान के शेत्र की एक और विशिष्टा यह है कि इसमें केवल मानव से संबंदित सामाजिक घटनाओं का ही अध्यन किया जाता है प्राक्रतिक भोतिक या अन्य प्राणियों के सामोहिक जीवन से संबंधित अध्यन सामाजिक अनुसंधान के अंतरगत नहीं किये जाते सामाजिक अनुसंधान में मनुशियों की सामाजिक क्रियाओं और उनसे उत्पन सामाजिक संबंधों के ताने बाने का यानि सामाजिक संडशना का अध्यान किया जाता है सामाजिक अनुसंधान की विद्धियों का प्रयोग वर्तमान में केवल समाशास्ट्रे अध्यनों में ही नहीं बलकि अन्य सभी सामाजिक विज्ञानों में भी किया जाता है सामाजिक अनुसंधान का शेत्र काफी व्यापक है समपूर्ण समबंधित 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 किसी भी घटना को चुना जा सकता है आज अनेक कारणों से समबंधित के विभिन पक्षों में तेजी से बदलाव आ रहे हैं इसलिए पुराने नियमों, सिध्धानतों और ज्ञान की पुना परिक्षा बहुत आवशक है। आज शोत कारियों ने सामाजिक जीवन से संबंधित अनेक घलत धारनाओं को दूर करने में काफी योग दिया है। सामाजिक जीवन का अभिन अंग है। कोई भी समाज इन से पूर्ण तहमुक्त नहीं होता, जब तक इन सामाजिक समस्याओं की प्रकृति को नहीं समझ लिया जाता, कारेकारण संबंधों को ग्यात नहीं कर लिया जाता, तब तक सामाजिक जीवन के संबंध में हमारा ग्यान अपूर्ण या अधूरा ही रहेगा आज के वीडियो में बस इतना ही इससे आगे हम अगले वीडियो में बात करेंगे